आज जिस पर्सनालिटी की हम बात करेंगे ये एक ब्यूटी क्वीन रह चुकी है। ये बॉलीवुड में आई थी ईयर 2002 में, लेकिन 2006 आते आते ये बॉलीवुड से आउट हो गई। इनके करियर की हाइट में रोड़ा बनी इनकी खुद की हाइट। बात करेंगे Miss World 1999 Bollywood actress Yukta Mookhey की। Yukta Mookhey की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब Yukta Mookhey एक ब्रिलियंट स्टूडेंट होने के बावजूद कॉलेज से सस्पेंड हो गई, क्यों बाकी ब्यूटी क्वींस यानी कि ऐश्वर्या, सुष्मिता, priyanka चोपड़ा की तरह Yukta Mookhey बॉलीवुड की सक्सेसफुल एक्ट्रेस नहीं बन पाई, और कैसे Yukta Mookhey के पति ने उन्हें फोर्स किया अननेचुरल सेक्स के लिए। Yukta Mookhey का जन्म तो मुंबई में ही हुआ है, लेकिन इनके बचपन के कुछ साल यूएई की एक छोटी सी सिटी में गुजरे हैं, जहां पर उनके फादर काम किया करते थे। Yukta Mookhey अपने पेरेंट्स की शादी के कई सालों बाद हुई। इनफैक्ट उनकी मॉम उन्हें बताती है कि उनके बॉर्न होने से पहले उनकी मॉम ने बहुत मन्नतें मांगी, तब जाकर Yukta Mookhey का जन्म हुआ। यही कारण है कि वो अपनी फैमिली में सबसे ज़्यादा लव्ड चाइल्ड है। Yukta Mookhey का एक छोटा भाई भी है। बचपन के कुछ साल यूएई में बिताने के बाद फैमिली ने डिसाइड किया फिर से मुंबई शिफ्ट होने का। मुंबई के मुलुंड में Yukta Mookhey अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर शिफ्ट हो गई और वहीं से उन्होंने अपने स्कूल की पढ़ाई करना शुरू कर दिया। Yukta Mookhey के फादर रैक्स क्लोथ कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर थे। वहीं अगर बात करें इनकी मॉम की तो सांता क्रूज में इनकी मॉम का स्विस शैलेट करके एक सैलून था। Yukta Mookhey के पेरेंट्स दोनों ही वर्किंग थे और यही कारण है कि उनका ज़्यादातर टाइम उनकी दादी के साथ बीता है। इनफैक्ट Yukta Mookhey कहती है कि उनके अंदर जो कॉन्फिडेंस वाली फीलिंग, कुछ करने की फीलिंग, आगे बढ़ने की फीलिंग, ये सभी चीज़ें उनकी दादी की देन है। वहीं अगर बात करें एकेडमिक्स में एक ब्रिलियंट स्टूडेंट होने की, तो उसमें उनकी मॉम का बहुत ज़्यादा योगदान है। Yukta Mookhey आती तो कॉन्जर्वेटिव फैमिली से थी, लेकिन क्योंकि वो अपनी फैमिली की लव चाइल्ड थी, यही कारण था कि जिस फैमिली में सलवार सूट और चुन्नी पहनना बहुत ज़रूरी होता था, उस फैमिली से होते हुए भी Yukta Mookhey वो पहली लड़की थी अपनी फैमिली की जिन्होंने जीन्स पहनना शुरू किया। उनकी हाइट को लेकर शुरू से ही उन्हें ऑकवर्डनेस रखती थी, क्योंकि स्कूल में और कॉलेजेस में जब भी कोई फंक्शन हुआ करता था तो Yukta Mookhey की हाइट हर्डल बनती थी और उन्हें हमेशा पीछे ही खड़ा किया जाता था या बिठाया जाता था। इस चीज़ से Yukta Mookhey हमेशा परेशान थी, लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि इसी हाइट के कारण एक दिन वो दुनिया में नाम रोशन करेगी।
इनिशियली ये आर्किटेक्ट बनना चाहती थी, लेकिन जिस कॉलेज में एडमिशन चाहिए था उस कॉलेज में एडमिशन हो नहीं पाया। यही कारण था कि फिर इन्होंने जूलॉजी में ग्रेजुएशन करना तय किया। ग्रेजुएशन के दौरान ही युक्ता मुखी ने अपने पेरेंट्स से कहा कि वो मॉडलिंग करना चाहती थी और ये वो टाइम था जब ब्यूटी पेजेंट्स में इंटरनेशनल लेवल पर इंडिया का सिक्का बोल रहा था। 94 में ऐश्वर्या सुष्मिता और उसके बाद 97 में डायना हेडन। यही कारण था कि इन ब्यूटी क्वींस को देखकर हमारी इंडिया की कई यंग जनरेशन की गर्ल्स तब ब्यूटी क्वीन बनने का सपना देखती थी और उसी टाइम पर युक्ता मुखी भी मॉडलिंग के लिए अट्रैक्ट हो गई, इन ब्यूटी पेजेंट्स के लिए अट्रैक्ट हो गई, क्योंकि जहां एक तरफ उनकी हाइट को हर्डल माना जाता था, वहीं ये इकलौता ऐसा फील्ड है जहां पर हाइट के कारण आप बहुत आगे बढ़ सकते हो। और तब युक्ता मुखी ने अपने पेरेंट्स की परमिशन से मिस इंडिया कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया। पूना में इनकी ट्रेनिंग हुई और वहीं पर इनका कॉन्टेस्ट हुआ और इसके बाद युक्ता मुखी फर्स्ट रनर अप रही। जी हाँ, गुल पनाग मिस इंडिया 1999 थी और युक्ता मुखी फर्स्ट रनर अप थी। गुल पनाग को आगे जाकर मिस यूनिवर्स के लिए कम्पीट करना था, वहीं युक्ता मुखी ने शुरुआत कर दी Miss World की ट्रेनिंग की। लेकिन इसके साथ ही उनके पेरेंट्स चाहते थे कि युक्ता मुखी पढ़ाई पूरी करे, तो अपने मिस इंडिया के कॉन्टेस्ट को फाइनल होने के बाद युक्ता मुखी फिर से जब मुंबई आए तब उन्हें पता चला कि उन्हें तो कॉलेज ने सस्पेंड कर दिया है। मिस इंडिया के कारण युक्ता मुखी ने कई महीनों तक कॉलेज अटेंड नहीं किया, अटेंडेंस शॉर्ट हो गई और इसके चलते कॉलेज ने उन्हें सस्पेंड कर दिया। लेकिन उसी दौरान युक्ता मुखी के मिस इंडिया बनने की खबरें जैसे ही आई तब कॉलेज को रियलाइज हुआ कि अरे लड़की ने तो नाम रोशन कर दिया है। तब कॉलेज ने न सिर्फ युक्ता मुखी का वो सस्पेंशन कैंसिल किया, बल्कि उन्होंने युक्ता मुखी और उनकी फैमिली को अपने कॉलेज में सम्मानित कहा और कहा कि युक्ता मुखी हमारे कॉलेज से ग्रेजुएट होगी, ये हमारे लिए सम्मान की बात है। तो कुछ इस तरह से महीनों में ही युक्ता मुखी की किस्मत बदल गई थी। जो हाइट उनके लिए हर्डल बन रही थी, वही हाइट उनके लिए प्लस पॉइंट साबित हुई, वो मिस इंडिया बन गई। और जिस युक्ता मुखी को कॉलेज ने ये समझकर सस्पेंड कर दिया कि इस लड़की को पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं है, इसीलिए कॉलेज अटेंड नहीं करती है, वही कॉलेज आज युक्ता मुखी को सम्मानित कर रहा था। इसके बाद युक्ता मुखी के लिए कॉलेज ने स्पेशल क्लासेस भी अरेंज करवाई और तब युक्ता मुखी को फील होने लगा था कि स्टारडम उनके पास आ चुका है, क्योंकि क्लास के बाद जूनियर्स की लंबी लाइन खड़ी रहती थी युक्ता मुखी के साइन लेने के लिए। लेकिन अभी एक स्टेप और पार करनी थी, Miss World के लिए उन्हें तैयारी करनी थी। सेम ईयर युक्ता मुखी ने Miss World के लिए कंपटीशन लड़ा और 93 ब्यूटी क्वींस को पछाड़कर युक्ता मुखी ने इंडिया का नाम रोशन किया, वो Miss World बनी। और फिर एक साल जो कि उनका कॉन्ट्रैक्ट रहता है, युक्ता मुखी सोशल वर्क से ही जुड़ी रही।
इसी दौरान उन्हें फिल्मों के भी ऑफर्स आने लगे थे। ईयर 2001 में yukta mookhey हमें नजर आई एक तमिल फिल्म में गेस्ट अपीयरेंस करते हुए। ये फिल्म थी पोवलम उन वसन। लेकिन yukta mookhey अपनी फॉर्मर ब्यूटी क्वींस के फुटस्टेप्स फॉलो करना चाहती थी, यानी कि ऐश्वर्या और सुष्मिता की तरह वो भी बॉलीवुड में अपना नाम आजमाना चाहती थी। इसी दौरान ईयर 2002 में yukta mookhey को पहली बार बॉलीवुड में चांस मिला। Aftab Shivdasani की हीरोइन बने नजर आई yukta mookhey 2002 की फिल्म Pyaasa में। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हुई और yukta mookhey भी अननोटिस चली गई। yukta mookhey नो डाउट अपने साथ एक स्टारडम लेकर आई थी, लेकिन फिल्म दुनिया में उन्हें अपने लिए एक नया स्टारडम क्रिएट करना था। लेकिन शायद बॉलीवुड उनके लिए इतना लकी साबित नहीं हुआ, क्योंकि उनकी पहली फिल्म रिलीज हुई, वो फ्लॉप हुई और उसके बाद yukta mookhey का एक ऐसा एक्सीडेंट हो गया जिसके चलते वो कुछ फिल्में कर ही नहीं पाई। 2002 के बाद yukta mookhey हमें डायरेक्ट नजर आई 2006 में। ये फिल्म थी katputtli. ये एक सीरियस फिल्म थी, लेकिन ये फिल्म भी अननोटिस चली गई। yukta mookhey अपना नाम बनाना चाहती थी, वो फिल्मों में काम करना चाहती थी। इनफैक्ट उन्होंने अपने कई इंटरव्यूज में कहा है कि अगर फिल्मों में उनके लिए लीड रोल नहीं है और कोई आइटम नंबर भी ऑफर होता है तो वो करने के लिए तैयार है। उनका कहना है कि जब ऐश्वर्या राय बंटी और बबली में कजरारे वाला आइटम नंबर कर सकती है तो वो क्यों नहीं। ऐसे में yukta mookhey को आइटम नंबर्स तो ऑफर हुए, लेकिन बॉलीवुड से नहीं बल्कि भोजपुरी फिल्मों से। ये सॉन्ग था हम ना जाए रे ससुराल और फिल्म थी कब कह तू I love you. yukta mookhey comeback के लिए तैयार थी, लेकिन बॉलीवुड के पास yukta mookhey को कुछ भी ऑफर करने के लिए खास नहीं था। yukta mookhey का कहना है कि उन्हें फिल्मों में रोल्स तो ऑफर होते थे, लेकिन वो रोल्स ऐसे होते थे जिसमें एक्टिंग कम और एक्सपोज ज़्यादा था। इसीलिए yukta mookhey ने इस तरह के रोल्स को टर्न डाउन किया और yukta mookhey का करियर टेक ऑफ करने से पहले ही क्रैश हो गया। yukta mookhey हालांकि कुछ और भी सीरियस फिल्मों में नजर आई, जैसे कि ईयर 2008 में उन्होंने की फिल्म memsahab, लेकिन इस फिल्म से भी उन्हें कुछ खास पहचान नहीं मिल पाई। ये वो टाइम था जब yukta mookhey की तरह बॉलीवुड में दूसरी ब्यूटी क्वींस बहुत अच्छा कर रही थी अपने करियर में। भले ही ऐश्वर्या राय हो, दिया मिर्जा हो, लारा दत्ता हो, सुष्मिता सेन हो या फिर priyanka चोपड़ा, जिन्हें खुद क्राउन पहनाया था yukta mookhey ने ही। जी हाँ, 99 में yukta mookhey miss world बनी थी और 2000 में जब लारा दत्ता, दिया मिर्जा और priyanka चोपड़ा सेलेक्ट हुई तो जहां लारा दत्ता मिस यूनिवर्स बनी थी, वहीं priyanka चोपड़ा Miss World बनी थी और उन्हें Miss World का ताज खुद yukta mookhey ने ही पहनाया था। जब yukta mookhey की फिल्में एक के बाद एक फ्लॉप हो रही थी, तब उनकी फिल्मों के फ्लॉप होने के पीछे सबसे बड़ा कारण बताया गया उनकी हाइट। जैसा कि हम देखते आए हैं कि हमारी इंडस्ट्री में जितने भी एक्टर्स हैं वो एक एवरेज हाइट के हैं।
कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा लॉन्ग एक्टर्स हमें नहीं मिले हैं। हालांकि अब इस तरह के एक्टर्स बॉलीवुड में आ रहे हैं, यानी कि अगर बात की जाए हमारी फिल्म इंडस्ट्री के 90s और 2000 के एक्टर्स की, तो ये सभी एक्टर्स हैंडसम तो बहुत थे, लेकिन सबकी हाइट एवरेज ही थी, कोई ऐसी ज़्यादा एकदम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाइट के एक्टर्स नहीं थे। भले ही सलमान हो, शाहरुख हो, आमिर हो, इन सब में से किसी की भी हाइट इतनी इंप्रेसिव नहीं थी। यही कारण था कि फिल्म मेकर्स अब yukta mookhey को कास्ट करने से हिचकिचाते थे और इसी के चलते उनके पास फिल्मों के कुछ खास ऑफर्स नहीं आते थे। ज़्यादा से ज़्यादा फिल्मों में स्पेशल अपीयरेंस या फिर आइटम नंबर्स ही ऑफर होते थे। और एक समय के बाद तो yukta mookhey ने भी बॉलीवुड से सारी आशाएं ही छोड़ दी। इनफैक्ट उस दौरान उनकी ज़िंदगी में एक स्पेशल बंदा आ गया था, New York based businessman Prince Tuli. जी हाँ, तुली ग्रुप ऑफ होटल्स के मालिक। एक बार नागपुर में yukta mookhey अपनी किसी फिल्म के प्रमोशन के लिए गई थी और तब वो तुली इंटरनेशनल होटल में रुकी थी और उसी दौरान उनकी प्रिंस से मुलाकात हुई। वो मुलाकात एक कैजुअल मुलाकात थी। इसके बाद एक बार फिर से युक्ता का उस होटल में जाना हुआ और तब इन दोनों ने नंबर्स एक्सचेंज किए और यहीं से इन दोनों की मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया। कुछ टाइम डेट करने के बाद ईयर 2008 में yukta mookhey ने प्रिंस के साथ शादी कर ली और 2010 में प्रिंस और युक्ता को एक बेटा भी हुआ। yukta mookhey शादी के बाद अपनी जिंदगी बहुत अच्छे से निभा रही थी। उन्होंने एक वेल ऑफ फैमिली में शादी की थी और वो खुद भी फाइनेंशियली सिक्योर थी, यानी कि कह सकते हैं कि yukta mookhey अपने ड्रीम को जी रही थी। एक ब्यूटी क्वीन थी, बॉलीवुड का सफर भी तय कर लिया था और अब जीवन साथी के रूप में भी उन्हें एक सिक्योर बिजनेसमैन मिला था। लेकिन 2013 में इन दोनों के रिश्ते के बीच दरार आ गई। 2013 में yukta mookhey ने अपने पति से डिवोर्स फाइल किया। इनिशियली तो उनके पति उन्हें डिवोर्स देने को ही तैयार नहीं थे। फाइनली yukta mookhey को अपने पति के खिलाफ पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट करनी पड़ी। उन्होंने मुंबई में अंबोली पुलिस स्टेशन में जाकर अपने पति के खिलाफ कंप्लेंट की, जिसमें उन्होंने बताया कि उनके पति ना सिर्फ उन्हें टॉर्चर करते हैं, उन्हें फिजिकली अब्यूज करते हैं, उनके साथ मार पिटाई करते हैं। इनफैक्ट उन्होंने अपने पति से उनके रिलेशन के बारे में एक शॉकिंग बात ये बताई कि उनके पति उनसे अननेचुरल सेक्स की डिमांड करते थे, एनल सेक्स की डिमांड करते थे, जो yukta mookhey कभी भी तैयार नहीं हुई। और, और इसी के साथ उनके पति ने कई बार एडल्ट्री करने की भी डिमांड की, जिन डिमांड्स को yukta mookhey पूरी नहीं करती थी। यही कारण था कि इनके पति बेमतलब ही yukta mookhey पर गुस्सा करते थे, चिड़चिड़े होते थे और अगर yukta mookhey उनके खिलाफ कुछ आवाज़ भी उठाती तो उनके पति उनको मारने तक आ जाते थे। इसके अलावा yukta mookhey का कहना है कि जिस वक्त yukta mookhey ने प्रिंस के साथ नई-नई शादी की थी, तब प्रिंस ने उन्हें welcome करने के दौरान एक अजीब सी बात कही थी, जो तब yukta mookhey ने ऐसे ही टाल दी थी। प्रिंस ने उन्हें कहा था कि कैसा लग रहा है तुम्हें इस फैमिली में आकर, जिस फैमिली के हर एक मर्द की पत्नी के साथ साथ उसकी गर्लफ्रेंड भी है। तब युक्ता मुखी ने इस बात को मजाक में टाल दिया था, लेकिन शादी के कुछ सालों बाद ही युक्ता मुखी को ये बात पता चली कि प्रिंस के तो बाहर भी काफ़ी अफेयर्स है। वो लड़कियों के साथ क्लब में बहुत लेट नाइट तक पार्टीज करने के बाद ही घर लौटते थे। युक्ता मुखी सिर्फ प्रिंस से ही परेशान नहीं थी, युक्ता मुखी की सास और प्रिंस की बहन वो भी युक्ता मुखी को बहुत परेशान करती थी। युक्ता मुखी ने बताया कि शादी से पहले जब पहली बार प्रिंस की बहन उनसे मिलने मुंबई में उनके फ्लैट पर आई तो उनकी बहन ने कुछ अजीब से सवाल किए। उनकी बहन को युक्ता मुखी की लाइफ से ज़्यादा उनके फाइनेंसेस में इंटरेस्ट था। उनकी बहन ने उनकी कमाई पूछी, उनकी प्रॉपर्टीज़ पूछी, उनकी प्रॉपर्टीज़ किसके नाम है ये पूछा, ये तक पूछा कि आगे शादी के बाद जो कुछ तुम कमाओगी उसका नॉमिनी कौन होगा, उसका हिस्सेदार कौन होगा, वो कमाई हमारे घर में आएगी या वो कमाई तुम्हारे माँ-बाप के पास जाएगी। इस तरह के कुछ सवाल प्रिंस की बहन ने पहली मुलाकात में युक्ता मुखी से पूछे थे। युक्ता मुखी को तभी डाउट हो गया था, लेकिन वो प्रिंस के प्यार में इतनी पागल थी कि उन्होंने प्रिंस के साथ घर बसा लिया, जो शायद अब उनकी सबसे बड़ी गलती प्रूव हो रही थी। जब प्रिंस के पास युक्ता मुखी के खिलाफ कुछ नहीं था तो उन्होंने युक्ता मुखी को मीडिया में जाकर ये सब बात ना करने के लिए धमकी भी दी। उन्होंने कहा कि अगर युक्ता मुखी ने ये डिवोर्स वापस नहीं लिया तो प्रिंस उनकी एक वीडियो क्लिप है जिसे वायरल कर देंगे। साथ ही उन्होंने युक्ता मुखी पर 35 लाख रुपए लेकर फरार होने का भी इल्ज़ाम लगाया। वहीं युक्ता मुखी का कहना है कि स्त्री धन के रूप में वो शादी के बाद 2 करोड़ का सामान लेकर गई थी, उसमें से उनके पास मात्र 2 लाख का ही सामान वापस आया है। फाइनली बहुत झगड़े के बाद, बहुत मीडिया रिपोर्ट्स के बाद, बहुत न्यूज़ के बाद इन दोनों का डिवोर्स हुआ और डिवोर्स इस शर्त पे हुआ कि युक्ता मुखी प्रिंस से एलिमनी के रूप में एक फूटी कौड़ी नहीं मांगेगी, वहीं उसके बदले में प्रिंस बेटे की कस्टडी के लिए क्लेम नहीं करेंगे। तो इस म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बाद ही इन दोनों का डिवोर्स हुआ। युक्ता मुखी जो अपनी पहचान बनाकर बॉलीवुड में आई थी, उन्होंने बॉलीवुड का सफ़र तय तो किया, लेकिन उनके लिए कुछ खास प्रूव नहीं हुआ। उसके बाद उन्होंने वही किया जो हर एक लड़की करना चाहती है, जिंदगी में सेटल होना चाहती है और अपनी फैमिली को आगे बढ़ाना चाहती है। लेकिन शायद यहीं पर युक्ता मुखी इंसान को पहचान नहीं पाई और इस गलती के लिए उन्हें बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी, अपना करियर खोकर, अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस खोकर और अपनी ज़िंदगी के कई साल बर्बाद करके। अब अगर बात करें युक्ता मुखी किस तरह से अपनी ज़िंदगी बिता रही है, तो प्रिंस से अलग होने के बाद युक्ता मुखी ने एक बार फिर से अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से शुरू किया। बॉलीवुड में वो वापस आना नहीं चाहती थी और अब वो पॉजिटिविटी के लिए स्पिरिचुअलिज्म में चली गई। जी हाँ, मुंबई से कुछ डेढ़ घंटे की दूरी पर गणेशपुरी है, जहाँ पर उनके गुरु का आश्रम है। युक्ता मुखी वहाँ पर अक्सर जाया करती है, वहाँ पर सेवा करती है, वहाँ पर लोगों के साथ बैठती है, ध्यान करती है, मेडिटेशन और योगा ये सब करती है। और ये सब करने के बाद उन्हें समझ आया कि ज़िंदगी में जिस ग्लैमर के पीछे और जिन चीज़ों के पीछे वो भाग रही थी, वो सिर्फ एक सरफेस वाली खुशी थी। अगर आपको अंदर की खुशी चाहिए तो आपको अंदर से अच्छा होना पड़ेगा, अपने आप को जानना पड़ेगा। अब युक्ता मुखी बॉलीवुड का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन वो अक्सर इवेंट्स और सेमिनार्स में मोटिवेशनल स्पीचेस देते हुए नजर आती है। इसके अलावा ब्यूटी कॉन्टेस्ट की जज, उनकी मेंटोर बनते हुए भी युक्ता मुखी हमें नजर आई। और हाल ही में युक्ता मुखी ने कमबैक किया है कई सालों बाद स्क्रीन पर। जी हाँ, 2008 के बाद डायरेक्ट 2019 में युक्ता मुखी नजर आई good news फिल्म में। इस फिल्म में उनका एक छोटा सा अपीयरेंस था, हॉस्पिटल का ये एक सीन है। युक्ता मुखी ने अब अपना लुक बिल्कुल चेंज कर लिया है, उन्होंने अपने बाल बिल्कुल छोटे करवा दिए हैं और अब तब की युक्ता मुखी और अब की युक्ता मुखी में देखने में तो जहां डिफरेंस है ही, वहीं उन्होंने अपने अंदर भी बहुत सारे चेंजेस ला दिए हैं। युक्ता मुखी की लाइफ और करियर देखकर यही लगता है कि जिन युक्ता मुखी के लिए उनकी हाइट उनका प्लस पॉइंट था, जिसके कारण वो miss world तक गई, उसी युक्ता मुखी के लिए उनकी हाइट बॉलीवुड में आकर माइनस पॉइंट बन गया, इसलिए क्योंकि यहाँ पर एक्टर्स एवरेज हाइट के थे। ये बॉलीवुड की उन चंद ब्यूटी क्वींस में से है जो बॉलीवुड फिल्मों में तो आई, लेकिन अपना करियर ज़्यादा लंबा नहीं खींच पाई। ऐसा ही हुआ था सोनू वालिया के साथ, पूजा बत्रा के साथ भी यही हुआ और सुष्मिता सेन को भी ज़्यादातर फिल्मों से इसलिए हाथ धोना पड़ा था क्योंकि उनकी हाइट बहुत ही ज़्यादा थी। बॉलीवुड की कई ऐसी एक्ट्रेसेस हैं जिनकी लाइफ में जब इतना कुछ हो जाता है तो उसके बाद वो स्पिरिचुअलिज्म में चली जाती है। हमने अनु अग्रवाल को देखा है, उन्होंने भी आशिकी से बहुत नाम कमाया था, लेकिन अब वो योगा और स्पिरिचुअल लाइन में है। ग्रेसी सिंह लगान से शुरुआत की थी, लेकिन अब स्पिरिचुअल लाइन में है। ट्यूलिप जोशी, जिन्होंने यशराज से बॉलीवुड में डेब्यू किया था, वो भी बॉलीवुड में ज़्यादा करियर नहीं बना पाई और अब स्पिरिचुअलिज्म में है। ये सब देख के हम ये कह सकते हैं कि जब इंसान एक टॉप हाइट पर होता है, उसे इतना एक्सपोजर मिलता है और अचानक से जब वो अपने लो पर आता है तो अपने आप को संभालने के लिए ये स्पिरिचुअल लाइन का सहारा लेते हैं। यही कारण है कि अक्सर बॉलीवुड सेलेब्स को स्पिरिचुअल होते हुए हमने देखा है। ब्यूटी क्वींस जो होती है वो पब्लिक फिगर होती है और युक्ता मुखी के साथ पर्सनल लाइफ में जो कुछ भी हुआ वो बहुत ही शॉकिंग था। ऐसे में जहां अक्सर एक्ट्रेसेस in चीज़ों पर बात नहीं करती है, वहीं युक्ता मुखी सामने आई और उनकी ज़िंदगी में जो कुछ भी बात थी वो उन्होंने सबके सामने रखी, जो एक बहुत ही बोल्ड कदम उन्होंने रखा एक पब्लिक फिगर होते हुए। वेल, आपको क्या लगता है, युक्ता मुखी की तरह और भी एक्ट्रेसेस या और भी गर्ल्स जो अपनी पर्सनल लाइफ में बहुत कुछ झेलती है, उन्हें उन चीज़ों के बारे में बात करनी चाहिए ताकि सोल्यूशन निकले या उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए, या इस मैटर को अपना पर्सनल मामला मानकर अंदर ही सुलझा लेना चाहिए, लोगों को इसके बारे में ढिंडोरा नहीं पीटना चाहिए। आप क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.